तो दोस्तों, आज वीडियो में बात करेंगे कि Mukhyamantri kanya utthan yojna के बारे में, जो कि बिहार सरकार द्वारा इस योजना को लागू किया गया है दोस्तों। तो इसमें आप यहाँ देख सकते हैं कि चौवन हज़ार एक सौ रुपये की सहायता राशि जो है यहाँ पे जन्म से लेकर के दोस्तों उनकी पढ़ाई लिखाई से लेकर के शादी विवाह तक उन्हें कितने रुपये कब प्रदान किए जाते हैं, आप यहाँ सीरियल बाय डाटा देख सकते हैं। तो इसके बारे में पूरी जानकारी दोस्तों मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। सो वीडियो में बने रहे मेरे साथ और आवेदन करने की प्रक्रिया जो है आपको मैं पूरा समझाऊंगा इस वीडियो के माध्यम से। सो मेरे साथ वीडियो में बने रहे दोस्तों और साथ ही साथ वीडियो को बिना स्किप किए देखें ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों, आवेदन करने से पहले इसके बारे में पूरी जानकारी हम जान लेते हैं और आवेदन करने से पूर्व क्या-क्या दस्तावेज आपको यहाँ पे देने होंगे और किन लोगों के लिए नियम जो है क्या-क्या लागू होते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं दोस्तों। और शुरू करने से पहले आपसे छोटे से रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया दोस्तों, सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाने के बाद ऑल नोटिफिकेशन इनेबल करें ताकि सरकारी योजना से जुड़ी वीडियो आपसे कोई भी छूटे ना। दोस्तों बात कर लेते हैं कि जो है Mukhyamantri kanya utthan yojna है क्या। तो देखिए, देश की बेटियों को आगे बढ़ने और पढ़ाई के लिए प्रेरित करने के लिए बिहार सरकार द्वारा यह कन्या उत्थान योजना जो है चलाई गई है। तो देखिए, कन्या उत्थान योजना के जरिए बिहार के राज्य के लड़कियों की भी वृद्धि करना और यहाँ पे कुछ लोग बेटी की पढ़ाई और विवाह के खर्चों के कारण उन्हें जन्म से ही पहले मार देते हैं, लेकिन राज्य में किसी भी बेटी के साथ ऐसा अन्याय ना हो, इसके लिए बिहार सरकार ने इस योजना को बढ़ावा दिया है। तो अब बात करेंगे जिसमें बेटियों को अपने जन्म से लेकर अपने ग्रेजुएशन तथा तृतीय वर्ष पास करने के बाद कुल चौवन हज़ार एक सौ रुपये की राशि प्रदान की जाएगी, ताकि यह चौवन हज़ार एक सौ रुपये की राशि पाकर सभी माता-पिता यह राशि को उनकी पढ़ाई में लगाएं और आगे तक अपनी बेटियों को पढ़ने के लिए प्रेरित भी करें। तो देखिए दोस्तों, बात करते हैं कि देखिए ये जो है उम्र सीमा जो यहाँ पे डिवाइड की गई है, इतने सारे रुपए जो है चौवन हज़ार रुपये की किस्त आपको जो है थोड़ा-थोड़ा करके जो है यहाँ पे दिया जाएगा। यानी कि यहाँ से देखिए जन्म से लेकर के उनकी पढ़ाई लिखाई तक कितने वर्ष में कितने रुपए मिलेंगे। तो बात करेंगे देखिए चौवन हज़ार एक सौ रुपये की राशि को कन्याओं में एक साथ वितरित नहीं होगा, बल्कि यह राशि उन्हें अलग-अलग समय पर दी जाएगी। सबसे पहले दो हज़ार रुपये की राशि कन्या के पैदा होने पर दी जाएगी। यानी कि दोस्तों देखिए, अब इसके लिए जो है आपको रजिस्ट्रेशन पहले कराना होगा। तो जैसे कि जब बालिका पैदा हो जाती है उसके बाद रजिस्ट्रेशन आप कराएंगे तो जन्म पर जो है आपको दो हज़ार रुपये की राशि पहले मिलेगी। फिर उसके बाद सेकंड ऑप्शन पे अगर हम देखें तो यहाँ पे जब कन्या एक वर्ष की हो जाएगी तब उसे एक हज़ार रुपये की जो है प्रदान किया जाएगा। उसके बाद कन्या के दो वर्ष पूर्ण होने पर टीका लगवाने पर दो हज़ार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। उसके बाद यह पाँच हज़ार रुपये की राशि कन्या के माता पिता के खाते में डाली जाएगी और जब कन्या एक वर्ष की होगी तब कन्या का आधार कार्ड बना होना चाहिए। यानी कि देखिए दोस्तों, एक बाल्यावस्था में भी आधार कार्ड जो है एज ए प्रूफ के तौर पर बनाया जाता है, जहाँ पे उनके माता पिता का ही सिर्फ वहाँ पे डॉक्यूमेंट लगता है, बाकी फ़ोटो कन्या का रहता है।
और बाकी आधार कार्ड जब पाँच साल पूर्ण हो जाते हैं दोस्तों, उनके बाद अपडेट कराना पड़ता है आपको, उसके बाद एक अपडेट होता है पंद्रह साल के बाद। तो अब बात करते हैं देखिए, जब कन्या बारहवीं कक्षा तक अपनी पढ़ाई पूरी कर कर लेगी, तब उसे दस हज़ार रुपये की राशि यहाँ पे प्रदान की जाएगी। अब वहीं पे बात करते हैं दोस्तों, जब कॉलेज के तीनों वर्ष में अपनी पढ़ाई पूरी कर, यानी कि ग्रेजुएशन डिग्री जब वो हासिल कर लेगी तो यहाँ से उसे पच्चीस हज़ार रुपये की राशि प्रदान की जाएगी। तो इसी बीच कन्या के सैनिटरी पैड के लिए और कन्या की स्कूल यूनिफॉर्म के लिए भी बीच बीच में राशि का वितरण जो है उन्हें किया जाएगा। तो यहीं पे पात्रता की अगर बात करें कन्याओं की तो यह राज्य बिहार राज्य की सभी गांव और शहरों की कन्याओं को उपलब्ध की जाएगी, लेकिन कन्या की शादी बारहवीं कक्षा के बाद होगी तो वह यह राशि नहीं प्राप्त कर पाएंगी। यह राशि सिर्फ उन्हीं कन्याओं को दी जाएंगी जो गरीब परिवार से निवास करती हैं। यह राशि के लिए कन्या के परिवार में कोई भी सदस्य सरकारी पद पर नहीं होनी चाहिए। हर परिवार की सिर्फ दो कन्याएं ही यह योजना में शामिल हो सकती हैं। तो दोस्तों आवेदन प्रक्रिया की बात करते हैं, यहाँ देख सकते हैं कि बिहार योजना के लिए एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए हमें कन्या उत्थान योजना से जुड़ी Website पर जाना होगा। फिर हमें मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन के link पर जाकर ओके करना होगा। उसके बाद वहाँ पे न्यू पेज ओपन होगा, फिर उस link पर हमें क्लिक करके पूरा फॉर्म जो है भरना। आपको दिखा देता हूँ आपको सर्वप्रथम किस फाइल पे आना, आना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों, तो आप यहाँ देख सकते हैं जो पहला link है दोस्तों, यहाँ देखिए service online dot Bihar dot G O V dot in. तो इस link पे आपको कर देना है क्लिक। तो यहाँ देख सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिस्ट में आपको link मिल जाएगा। आपको ध्यान रखना बस service online dot Bihar dot G O V पर ही क्लिक करना है। तो इस पर जब आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ हम नीचे की तरफ आएंगे दोस्तों, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी जानकारी सब कुछ हिंदी में यहाँ पे दिया गया है। उसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पे आना है, आप यहाँ देख सकते हैं दूसरे नंबर पर मिलेगा समाज कल्याण विभाग की सामाजिक सुरक्षा योजना की सेवाएं। तो इस पर कर देना है क्लिक। तो इस पर जब आप क्लिक कर देंगे दोस्तों तो आपको नीचे एक ऑप्शन दिखाई देगा Mukhyamantri kanya utthan yojna के लिए आवेदन। तो इस link पर कर देना है क्लिक। तो दोस्तों जैसे ही आप उस link पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस निकल के आएगा। यहाँ देख सकते हैं Bihar Mukhyamantri kanya utthan yojna। तो यहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों सब कुछ यहाँ पे दिया गया है और फिर आपके सामने यहाँ पे दो चार ऑप्शन और निकल के आएंगे। तो दोस्तों रजिस्टर करने के लिए आपको यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर योरसेल्फ के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे चलिए क्लिक कर देते हैं। तो इस तरीके का इंटरफेस आने के बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं, मैं इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करूँगा तो जिनके नाम से दोस्तों आपको आवेदन करना है यहाँ से उनका नाम लिख देना है दोस्तों, और एक वैलिड ईमेल आईडी एड्रेस दे देना है। ईमेल आईडी आप यहाँ पे कोई भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको एक मोबाइल नंबर दे देना है। उसके बाद आपको यहाँ स्वनिर्मित पासवर्ड बनाना दोस्तों, और पासवर्ड अगर आपको ना समझ में आए तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पल में दिया गया है आठ से पंद्रह के बीच में आपका पासवर्ड होना चाहिए। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ देख सकते हैं कुछ नेम वगैरह होने चाहिए, उसके बाद स्पेशल कैरेक्टर और कुछ नंबर, तो इनको मिला करके आपको पासवर्ड बनाना है। उसके बाद यहाँ से स्टेट सेलेक्ट कर लेना है बिहार। उसके बाद दोस्तों ये कैप्चर कोड डालने के बाद यहाँ पे वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। उस ओ टी पी डालने के बाद अब यहाँ पे मैं इसे सबमिट पर क्लिक करूँगा। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं सक्सेसफुल हो गया हमारा जो है लॉगिन। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि यूज़र रजिस्ट्रेशन ऑन इतना जो है service online dot Bihar dot G O V dot in has been completed successful, please go back and login to avail the service being offered. तो यहाँ देखते हैं it is advise to change the password at least in पैंतालीस डेज, यानी कि पैंतालीस दिनों के अंदर में आपको जो है अपना पासवर्ड एक बार पुनः चेंज कर लेना होगा। तो देखिए दोस्तों अब यहाँ से अब इस पेज को हमें जो है बैक कर देना दोस्तों। तो उसके बाद बैक चले जाने के बाद अब देखिए मैंने आपको बताया था यहाँ से लॉगिन करने के लिए, तो यहाँ पे अब हम लॉगिन के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लॉगिन बटन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ से आप अपना ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर दोनों में से एक डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपने जो पासवर्ड बनाया था उसे डाल करके यहाँ पे गो टू टी पर फिर से एक बार क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से फिर से हम लॉगिन पर क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अब हम ये कैप्चा कोड डालने के बाद यहाँ पे लॉगिन करेंगे। तो दोस्तों अब यहाँ आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे कितने सारे ऑप्शन मिल जा रहे हैं। नहीं तो आप अब यहाँ पे आपको आपको सिर्फ चार ऑप्शन ही दिखाई देते थे, लेकिन अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पे छः ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको लॉग आउट का ऑप्शन दे दिया गया है। तो यहाँ से अब लॉगिन का ऑप्शन नहीं दे रहा है। तो इतना जो है दोस्तों करने के बाद अब यहाँ से आपको फॉर्म जो भरना है, आपको करना क्या है, यहाँ आना है अप्लाई फॉर सर्विस पर। उसके बाद ट्रैक एप्लीकेशन का यहाँ से स्टेटस आप देख सकते हैं। उसके बाद व्यू इनकम्प्लीट एप्लीकेशन, यानी कि दोस्तों आपने जो अधूरा छोड़ा रहेगा फॉर्म तो यहाँ से आप फिर से उसे भर सकते हैं। एक्नॉलेजमेंट आपका स्लिप निकालना है तो यहाँ से निकाल सकते हैं दोस्तों। और यहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म जो है सबमिट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए अब हम क्लिक करेंगे अप्लाई फॉर सर्विसेज पर। तो देखिए दोस्तों इस पर क्लिक कर देने के बाद अब हम पूरे का पूरा फॉर्म आपके सामने निकल के आ जाएगा, जो कि सब कुछ आपको यहाँ पे वही चीज़ें भरनी है जो आपसे यहाँ पे मांगी गई हैं, सेम जो है आपके अपने ही कागजात में देख करके एकदम सही तरीके से। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि आवेदन फॉर्म कुछ इस तरीके को आपको दिखाई देगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना अंतर्गत मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना है, तो जीरो से दो वर्ष आयु वर्ग के बच्चे के लिए आवेदन प्रपत्र वन। तो इसे हम ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे दोस्तों।
तो आप यहाँ देख सकते हैं सब कुछ हिंदी में यहाँ पे लिखा गया है, आपको सब कुछ हिंदी में ही भर देना है और सारे डॉक्यूमेंट आपके पास होना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ से अब हम आपको दो दोस्तों सब कुछ डिटेल में बताएंगे, आगे का फॉर्म अब आप लोग भर लेना। तो यहाँ से देखिए मैं आपको दिखा दूँ कि यहाँ जन्म प्रमाण पत्र पंजीकरण संख्या आपको देना है, यानी कि जो आपके बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र बना है उसका संख्या यहाँ पे आपको दे देना है। उसके बाद जन्म के पंजीकरण की तारीख भी आपको यहाँ पे फॉर्म में देख करके दे देना है, जो कि आपके बच्चे के जन्म प्रमाण पत्र पर लिखा रहेगा। तो अब यहाँ से बात करेंगे श्रेणी के बारे में। तो यहाँ से श्रेणी आपकी जो आती होगी दोस्तों, जो आपकी कास्ट कैटेगरी जो भी है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों इतनी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेने के बाद अब लाभार्थी के बदले में आवेदन देने वाले पिता माता चुने। तो यहाँ से देख सकते हैं अब वहाँ से पिता या माता को यहाँ पे अभिभावक के रूप में सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेम ऑफ बेनिफिशियल चाइल्ड, यानी कि बच्चे का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद लाभार्थी बच्चे का नाम यहाँ पे देखिए एक बार इंग्लिश में आप टाइप करेंगे तो यहाँ पे हिंदी में भी आ जाएगा, और नहीं तो आप टाइप के लिए हिंदी में भी टाइप कर सकते हैं। उसके बाद बच्चे की आयु यहाँ पे दे देना है, फादर्स का नेम आप बेनिफिशियल दे देना है बच्चे के। उसके बाद उसके पिता का नाम यहाँ पे एक बार इंग्लिश में एक बार हिंदी में। उसके बाद माता का भी नाम एक बार इंग्लिश में एक बार हिंदी में। उसके बाद लाभार्थी बच्चे की जन्म तिथि यहाँ पे डाल देनी है दोस्तों। लाभार्थी के पिता का आधार नंबर यहाँ पे डालना है। लाभार्थी बच्चे के माता पिता का मोबाइल नंबर देना है दोस्तों यहाँ पे। उसके बाद माता पिता का एक ईमेल आईडी, जो कि आप ईमेल आईडी किसी का भी यहाँ पे यूज़ कर लेना है, आपको बस चालू होना चाहिए। तो माता पिता का बैंक खाता संख्या यहाँ पे दे देना दोस्तों। आपको नीचे बैंक का आईएफएससी कोड बहुत ज़रूरी होता है, उसे ध्यान से देख करके पासबुक से ही यहाँ पे इंटर करें। बैंक का नाम दे देना है, शाखा का नाम दे देना है दोस्तों। माता पिता की जो है फ़ोटो, जॉइंट फ़ोटो यहाँ पे आपको अपलोड कर लेनी होगी। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे चूज के ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जॉइंट फ़ोटो यहाँ पे लगा देना है। उसके बाद लाभार्थी बच्चे के माता पिता का अस्थायी पता आपको यहाँ पे अपने जो है जहाँ से आप फॉर्म भर रहे हैं दोस्तों, मैं तो यूपी का निवासी हूँ दोस्तों यहाँ पे, लेकिन आपको आवेदन प्रक्रिया पूरा ध्यान से देख लेना है। तो आपको यहाँ पर अपना सब जिला और मंडल प्रखंड सा जो भी कुछ लगता होगा दोस्तों, अपना सही से फॉर्म को देख करके भर लेना है। यहाँ से वार्ड, ग्राम, मोहल्ला, थाना, डाकघर, पिन कोड वगैरह ये सब आपको सही सही अपने एरिया का डाल लेना है। परियोजना का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना दोस्तों। आपको आपको जब फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा। तो क्षेत्र का नाम, आंगनबाड़ी केंद्र का नाम यहाँ आप देख सकते हैं। संलग्न चुने तो लाभार्थी के साथ यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज़ें आपको संलग्न करनी है। लाभार्थी का जन्म प्रमाण पत्र और लाभार्थी के माता पिता का अभिभावक का आधार कार्ड, बैंक पासबुक की छाया प्रति, ये चीज़ें आपको यहाँ पे संलग्न करनी होंगी। तो यहाँ आप देख सकते हो दोस्तों, तो यहाँ पे एस के ऑप्शन पर ही रहने देना है।
तो और यहाँ पे देखिए दोस्तों स्वयं घोषणा पत्र यहाँ पे जो है दोस्तों वो कर लेना है, आपको सब कुछ पढ़ लेना है कि आपने जितनी भी जानकारी यहाँ पे दी है सब कुछ आपके द्वारा दी गई जानकारी सब एकदम सही है। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर आपका चेक बॉक्स नहीं है तो यहाँ पे चेक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अप्लाई टू द ऑफिस, यानी कि आप जिस जगह से जो है अपना फॉर्म भर रहे हैं वो जगह आपको यहाँ पे डाल देना है एड्रेस। और उसके बाद ये कैप्चर कोड डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे ये कैप्चर कोड यहाँ पे डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट बटन पर ओके कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपका फॉर्म अधूरा है तो यहाँ से आप ड्राफ्ट करके सेव भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सबमिट करने के बाद आपको दोस्तों देखिए मैंने पूरे ऊपर ही बताया था, तो इसे हम बैक जाएंगे अगर, तो बैक आने के बाद वहाँ से आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म का एक्नॉलेजमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे यहाँ देख सकते हैं, तो यहाँ से आप स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर, अगर आपने फॉर्म पूरे तरीके से नहीं भरा है तो यहाँ से जाने के बाद अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ से भर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसमें आवेदन कर सकते हैं घर बैठे ऑनलाइन। तो दोस्तों यहीं पे आप बात करते हैं इसके दूसरे पार्ट के बारे में दोस्तों। तो यहाँ देखिए दूसरे पार्ट में जब आपकी बेटी जो है दोस्तों बारहवीं पास कर ली है और दसवीं पास कर ली है तो उसके बाद जो है आपको यहाँ पे राशि कैसे मिलेगी, तो इसके लिए वीडियो में दूसरा link दिया गया है दोस्तों, उस पर आपको कर देना है क्लिक। तो दूसरे link का एड्रेस आप देख सकते हैं, edu edu date B dot B I H dot N I C dot in. तो इस पर आपको कर देना है क्लिक दोस्तों। आप साइट का link जो है ध्यान से देख लें। तो इस पर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप यहाँ ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से सब कुछ आपको हिंदी में स्पष्ट अक्षरों में लिखा गया है। कहाँ पे देख सकते हैं कि Mukhyamantri kanya utthan yojna स्नातक के लिए विद्यार्थियों को केवल online aavedan ही देना है। तो आवेदक का आवेदन महाविद्यालय के माध्यम से स्वीकृत नहीं किया जाएगा। विद्यार्थियों को महाविद्यालय में किसी डॉक्यूमेंट या आवेदन की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ से सिर्फ आपको जो है यहाँ पे आपको सिर्फ आवेदन ही ऑनलाइन कर देना है। तो यहाँ देख सकते हैं Mukhyamantri kanya utthan yojna मुख्यमंत्री माध्यमिक टू, यानी कि दसवीं और बारहवीं जो पास किए हैं योजना 2019 के लिए आवेदन यहाँ पे जो है चालू हो चुका दोस्तों। तो अभी तो फ़िलहाल 2019 के लिए आवेदन चालू हुआ, तो यहाँ पे 2020 जो है चालू हो जाएगा, तो यहाँ पे नोटिफिकेशन निकल के आ जाएगा। तो यहाँ से देखिए इस पर आवेदन करने के लिए दोस्तों आपको इस link पर कर देना होगा क्लिक। उसके बाद यहाँ से आप कर सकते हैं आसानी से जो है उत्थान योजना के लिए जो है अप्लाई। तो यहीं पे बात करेंगे दोस्तों दूसरे यहाँ जैसे मुख्यमंत्री मेधावी वृत्ति योजना 2019 अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के प्रथम एवं द्वितीय श्रेणी के इंटरमीडिएट उत्तीर्ण छात्राओं के लिए आवेदन। तो यहाँ से देख सकते हैं इसी प्रकार से यहाँ पे दसवीं के लिए मुख्यमंत्री बालक और बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए भी यहाँ से आप दसवीं 2019 के लिए जो 19 में पास हुए हैं यहाँ से आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों ई कल्याण विभाग की Website पर आने के बाद आप बिहार जो है बिहार के ई कल्याण Website पर आने के बाद यहाँ से अगर आपने इंटर और दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है तो यहाँ से प्रोत्साहन राशि प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं।
तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में नई जानकारी। Thanks for watching, जय हिंद।